अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर शहर भर में जगह जगह मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। योग शिविरों का हुआ आयोजन। डीडवाना विश्व योग दिवस के अवसर पर भारतीय जनता पार्टी डीडवाना शहर मंडल द्वारा मिल्खा डिफेंस एकेडमी ग्राउंड में योगाभ्यास कार्यक्रम किया गया। इस मौके पर योग शिक्षक मनोज मृदुल सोनी, संस्कृति एवं पर्यटन प्रकोष्ठ जिला उपाध्यक्ष ने ताड़ासन, वृक्षासन, त्रिकोणासन, भद्रासन, मकरासन, अनुलोम विलोम, कपाल भारती सहित अनेक योग कराए तथा योग से होने वाले फायदे बताएं। इसी तरह स्थानीय ग्रीनवुड शिक्षण संस्थान में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया और योग के फायदे बालकों को बताए गए। राजस्थान नगरीय आधारभूत विकास परियोजना आरयूआईडीपी के सामुदायिक जागरूकता एवं जनसहभागिता कार्यक्रम के तहत अधिशासी अभियंता दीपक मांडन के निर्देशन में योग दिवस के उपलक्ष्य में सिंधी बास में साइट पर कार्यरत श्रमिकों व आमजन ने समझे योग के फायदे। कैंप आरयूआईडीपी के सचिन मुदगल ने कहा कि आधुनिक जीवन शैली ने मन शरीर के संबंधों में सामंजस्य खो दिया है, जिससे उच्च रक्तचाप, हृदय रोग व कैंसर जैसी तनाव आधारित बीमारियां हो गई। इन बीमारियों को रोकने और उनका इलाज करने के प्रयास ने बेहतर जीवन शैली और बेहतर रणनीतियों की खोज को गति दी, जो कि योग करने से दिमाग को शांत रखने में, शरीर को लचीला बनाए रखने में, शारीरिक व मानसिक ऊर्जा प्रदान करने और एकीकृत व्यक्तित्व विकसित करने में मदद करने के लिए तकनीकी प्रणालियां हैं। ये भावनाओं को संतुलित करने और मन और शरीर के लिए सामंजस्य स्थापित करने का एक तरीका है। आरयूआईडीपी के स्पोर्ट इंजीनियर अक्षय कुमार ने कहा कि श्रमिक साथी अपने आसपास साफ सफाई रखें, शुद्ध पानी का सेवन करें, नित्य स्नान करें, खाना खाने से पहले हाथ साबुन से अच्छी तरह धोएं। इसके साथ ही रोहित भाटी ने योग करने के अलग अलग आसन भी बताए। योग दिवस के इस अवसर पर भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा कोलिया में दयाल आश्रम में योगा कार्यक्रम हुआ, जिसमें खेमदास महाराज, कोलिया मंडल अध्यक्ष डालूराम मेघवाल, शंकर भारती, चेनाराम सैनी और अन्य भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित रहे। Pole star the school Didwana में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। पोल स्टार द स्कूल प्रांगण में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर शिक्षकों और छात्रों को एक घंटे का योग का अभ्यास आयोजित किया गया। सभा को संबोधित करते हुए डायरेक्टर पंकज सैनी ने कहा, योग एक ऐसी क्रिया है जो व्यक्ति द्वारा स्वयं की जाती है। यह न केवल शारीरिक और मानसिक रूप से बल्कि भावनात्मक रूप से भी व्यक्ति का विकास करती है। योगाचार्य ने योग का अभ्यास करवाते हुए कहा कि योग हमारे दैनिक जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा है। ये वैदिक काल से जारी है और इस आधुनिक तकनीकी युग में भी काफ़ी उपयोगी और प्रभावी साबित हुआ। प्रशिक्षक ने सभी को बैठे और खड़े स्थिति में कई योगिक आसन कराए। प्रिंसिपल श्रीमती शशि शेखावत ने योग की महत्ता बताते हुए कहा कि यह अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज पूरे विश्व स्तर पर मनाया जा रहा है। योग के प्रशिक्षण से जीवन को प्रत्येक दृष्टि से समृद्ध बनाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि योग प्रत्येक व्यक्ति के जीवन शैली का अंग बनना बहुत जरूरी है, तभी हम स्वास्थ्य की रक्षा कर सकेंगे। अंत में आभार व्यक्त किया गया।